दोस्तों, भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के अंतर्गत आने वाले Indian Institute of Chemical Technology में आईटीआई पास कैंडिडेट्स के लिए अलग अलग ट्रेड अनुसार 29 पोस्ट पर एक परमानेंट भर्ती। जी हां दोस्तों, परमानेंट भर्ती का नोटिफिकेशन हाल ही में जारी हुआ है और आज की इस वीडियो में इसी भर्ती की समस्त जानकारी हम आपके लिए लेकर आए हैं। इस भर्ती में निकले हुए पद, उसमें अप्लाई करने का प्रोसेस, किस तरीके से सिलेक्शन का प्रोसेस रहेगा, एग्जाम किस तरीके से होगा, सारी जानकारी इस वीडियो को देखकर आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों पूरी जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देखें। दोस्तों शुरुआत में अगर बात करें इस वैकेंसी में निकले हुए पदों की, तो आपको बता दूं टेक्नीशियन वन पोस्ट पर कुल उनतीस भर्तियां यहाँ पर निकाली गई है, जिसमें कैटेगरी वाइज आप पोस्टों का वर्गीकरण यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इस भर्ती में जो पे लेवल है वो लेवल टू का रहने वाला है। जो आपकी सैलरीज रहेगी अड़तीस हज़ार चार सौ तिरासी रुपये सिलेक्शन होने के बाद रहने वाली है। दोस्तों ये जो सैलरी है इसमें basic pay, DA, HRA, TA सब इंक्लूडेड है। अपर एज लिमिट की अगर बात करें तो 28 इयर्स इसमें अपर एज लिमिट रखी गई है, लेकिन कैटेगरी वाइज अलग अलग अपर एज लिमिट में छूट आपको मिल जाएगी। दोस्तों अगर बात करें अलग अलग पोस्ट वाइज जो ट्रेड्स के लिए मांगी गई है, आप देख सकते हैं सबसे पहली जो पोस्ट कोड है वो है E L E C zero one, जिसमें इलेक्ट्रीशियन के लिए पांच पोस्टें निकाली गई है। इन पांच पोस्टों में दो पोस्ट अनरिजर्व के लिए है, दो पोस्ट ओबीसी के लिए है और एक पोस्ट ईडब्ल्यूएस के लिए है। दोस्तों यहाँ पर एससी एसटी को अगर अप्लाई करना है तो उन्हें अनरिजर्व की पोस्ट पर अप्लाई करना होगा। इसमें अप्लाई करने के लिए जो असेंशियल क्वालिफिकेशन है, आपको टेंथ पास होना जरूरी है और टेंथ में आपके साइंस सब्जेक्ट्स होने चाहिए और उनमें मिनिमम 55% मार्क्स आपके होने चाहिए। इसके अलावा आपकी आईटीआई का सर्टिफिकेट आपने एनसीवीटी एससीवीटी से किया हुआ इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में, तो आप इस भर्ती में इस पोस्ट पर इलेक्ट्रीशियन की पोस्ट पर अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों वो है मैकेनिकल फिटर की, जिसके तीन पद निकाले हुए हैं, जिसमें एक पद अनरिजर्व के लिए है, एससी के लिए एक है, ओबीसी के लिए एक पद है। क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो टेंथ में आपके अगर 55% साइंस सब्जेक्ट में है और आपकी आईटीआई फीटर ट्रेड से अगर आपने की हुई है तो आप मैकेनिकल फीटर वाली तीन पोस्टों पर अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। नेक्स्ट पोस्ट है इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक की पांच पद, जिसमें अनरिजर्व के लिए दो, एससी के लिए एक और ओबीसी के लिए एक और ईडब्ल्यूएस के लिए एक पद है। टेंथ में अगर साइंस में आपके पचपन प्रतिशत है और आईटीआई आपने इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक से की हुई तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके से नेक्स्ट पोस्ट है लेबोरेटरी असिस्टेंट केमिकल प्लांट की, जिसके दस पद है, जिसमें अनरिजर्व के लिए छः, एससी के लिए एक, एसटी के लिए एक, ओबीसी के लिए दो पद निकले हुए हैं। टेंथ में पचपन प्रतिशत साइंस से और आपकी ITI laboratory assistant chemical plant से है तो अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पोस्ट है mechanic refrigeration and air conditioner, इसके तीन पद है, अनरिजर्व के लिए एक, एससी के लिए एक, ओबीसी के लिए एक। इसमें अप्लाई करने के लिए वही टेंथ में आपके पचपन प्रतिशत साइंस में और आपकी ITI mechanic refrigeration and air conditioner trade से मांगी गई है। नेक्स्ट पोस्ट है मैकेनिक मोटर व्हीकल, जिसके एक पद है, अनरिजर्व के एक कैंडिडेट्स के लिए पोस्ट है। इसमें आपकी आईटीआई मोटर मैकेनिक motor vehicle trade से अगर है तो अप्लाई कर सकते हैं। ड्राफ्ट्समैन सिविल की नेक्स्ट पोस्ट है, इसमें दो पद निकाले गए हैं, जिसमें अनरिजर्व के लिए एक, ओबीसी के लिए एक पद निकला हुआ है, जिसमें अप्लाई करने के लिए सेम आपके टेंथ में पचपन प्रतिशत साइंस सब्जेक्ट और आईटीआई आपके ड्राफ्ट्समैन सिविल में मांगी गई है। तो दोस्तों अगर आप इन असेंशियल क्वालिफिकेशन को पूरा करते हैं तो आप इसमें अप्लाई करने के लिए एलिजिबल रहेंगे। इसमें सिलेक्शन के बाद जो आपको बेनिफिट सैलरी के अतिरिक्त मिलेंगे वो D A, H R A, T A वगैरह रहने वाले हैं। साथ ही आपको आ, जो प्रमोशन स्कीम्स होती है डिपार्टमेंट की उसका भी लाभ मिलेगा और नेशनल पेंशन स्कीम का भी आपको लाभ मिलेगा। दोस्तों ये एक परमानेंट जॉब है, तो इसमें आपको बेहतरीन लाभ जो सेंट्रल गवर्नमेंट के कर्मचारियों को मिलते हैं वो सभी लाभ आपको मिलने वाले हैं। तो दोस्तों इसकी आ, इसके लिए आप अच्छे से इसमें सीरियस जरूर हों। एज लिमिट की अगर बात करें तो इसमें मैक्सिमम एज लिमिट जो मैंने आपको अट्ठाईस वर्ष बताई थी उसमें अगर आप एससी और एसटी कैटेगरी में आते हैं तो आपको अपर एज लिमिट में पाँच वर्ष की छूट मिल जाएगी। वहीं ओबीसी नॉन क्रीमिलेयर कैंडिडेट को तीन वर्ष की अपर एज लिमिट में छूट मिल जाएगी। यहाँ आप किसी भी कैटेगरी में अगर अप्लाई करते हैं तो उस कैटेगरी का आपको कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। वो caste certificate SDO, district magistrate, deputy commissioner से वेरीफाई होना चाहिए। साथ ही ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के फॉर्मेट पे बना हुआ होना चाहिए, जो कि काफ़ी सारे स्टूडेंट का एक कंफ्यूजन रहता है। दोस्तों अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है, आपका फॉर्मेट आपको नहीं पता, तो इस वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इसी में लास्ट में आपको जो कास्ट कैटेगरी सर्टिफिकेट के जो फॉर्मेट से वो देखने को मिल जाएंगे। ये नोटिफिकेशन आप हमारे TELEGRAM ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। TELEGRAM ग्रुप से जुड़ने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। दोस्तों अगर बात करें मोड ऑफ सिलेक्शन की, तो सिलेक्शन के लिए शुरुआत में जो आप फॉर्म अप्लाई करेंगे वो ऑनलाइन मोड पर होगा। ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करने के बाद आपका एक ट्रेड टेस्ट होगा, ठीक है। सबसे पहले इसमें ट्रेड टेस्ट रखा गया है। ट्रेड टेस्ट को पास करने के बाद कैंडिडेट्स का एक रिटन एग्जाम होगा। रिटन एग्जाम तीन पार्ट में होगा। सबसे पहला जो पेपर होगा वो एक क्वालिफाइंग नेचर का पेपर होगा, यानी कि उस पेपर में अगर आप क्वालिफाई कर, आ, करते हैं तभी आपकी सेकंड और थर्ड पेपर का एग्जामिनेशन होगा, यानी उसको चेक किया जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट जो पेपर होगा आपका रिटन एग्जाम में वो क्वालिफाइंग नेचर का होगा, और जो सेकंड और थर्ड जो पेपर होगा ये आपका मेरिट, इसी के आधार पर, इसी के अनुसार आपकी मेरिट बनाई जाएगी, ठीक है। अगर बात करें पेपर किस तरीके से होने वाला है, तो पेपर जो होगा ये ओ एम आर बेस होगा, ठीक है, या फिर कंप्यूटर बेस्ड ऑब्जेक्टिव टाइप का पेपर होगा, ठीक है। एमसीक्यू होगा, यानी ओ एम आर बेस हो सकता है, फिर कंप्यूटर बेस्ड एमसीक्यू पेपर हो सकता है आपका, ठीक है। जो क्वेश्चन होंगे ये इंग्लिश और हिंदी दोनों सब दोनों लैंग्वेजेस में आएंगे, लेकिन अगर इंग्लिश लैंग्वेज का कोई क्वेश्चन होगा तो इंग्लिश में ही रहेगा, ठीक है। स्टैंडर्ड ऑफ एग्जाम, जो एग्जाम का स्टैंडर्ड होगा वो टेंथ प्लस आईटीआई या ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का रहने वाला है। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 150 क्वेश्चन रहेंगे इस पेपर, टोटल पेपर में, रिटन एग्जाम में। ये जो रिटन एग्जाम होगा ये ढाई घंटे का होगा, दो घंटे तीस मिनट का। इसमें जो पेपर फर्स्ट होगा ये एक घंटे का होगा। इसमें जो क्वेश्चन आएंगे वो मेंटल एबिलिटी के होंगे, इसमें 50 क्वेश्चन होंगे, प्रत्येक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा, 100 नंबर का ये पेपर होगा। इसमें किसी भी प्रकार की कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। इस एग्जाम को के बाद आपका जो पेपर सेकंड होगा इसके लिए आपको 30 मिनट मिलेंगे। इसमें जो जनरल अवेयरनेस के 25 क्वेश्चन होंगे, प्रत्येक क्वेश्चन के आपको 3 मार्क्स मिलेंगे, यानी सही करने पर आपको प्रत्येक सही आंसर के 3 मार्क्स मिलेंगे। तो 75 क्वेश्चन मार्क्स का ये जनरल अवेयरनेस पार्ट रहेगा। इंग्लिश लैंग्वेज का सेकंड पार्ट रहेगा, ठीक है, जिसमें 25 क्वेश्चन होंगे। इसका भी प्रत्येक सही का आपको थर्ड तीन नंबर मिलेंगे, तो यानी पचहत्तर क्वेश्चन नंबर्स का इंग्लिश लैंग्वेज का पार्ट रहेगा, ठीक है। एक one negative marks for every wrong answer, यानी एक मार्क आपका कटेगा किसी भी एक नेगेटिव आंसर के लिए, ठीक है। तो नेगेटिव मार्किंग का आपको सेकंड पार्ट में विशेष रूप से ध्यान रखना है, ठीक है। इसी तरीके से बात करें पेपर थर्ड की, तो पेपर जो थर्ड होगा ये 90 मिनट्स का होगा और ये आपके कंसर्न सब्जेक्ट यानी जिस ट्रेड से आप अप्लाई कर रहे हैं, जिस ट्रेड से आपने आईटीआई किया हुआ है, उसी से रिलेटेड आपके 50 क्वेश्चन आएंगे और प्रत्येक सही उत्तर के आपके तीन मार्क्स होंगे, यानी 150 मार्क्स का ये पार्ट रहेगा, ठीक है। इसमें वन नेगेटिव मार्क रहेगा एवरी रॉन्ग आंसर के लिए, ठीक है। तो एक गलत उत्तर के लिए आपका एक अंक कटेगा, तो आपको विशेष सावधानी रखनी है सेकंड और थर्ड पार्ट में। अप्लाई कैसे करना है दोस्तों, अप्लाई करने का प्रोसेस ऑनलाइन है, इसके लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, जैसे कि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। इस ऑफिशियल वेबसाइट पर कैरियर वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको चले जाना है। कैरियर वाले ऑप्शन में आपको जो थर्ड नंबर का जो ये वैकेंसी निकली हुई है टेक्नीशियन फर्स्ट की, ठीक है, एडवर्टाइजमेंट नंबर जीरो टू oblique दो हज़ार चौबीस, इस पर आपको चले जाना है। यहाँ पर आपको अप्लाई का लिंक एलिजिबल हो जाएगा जो कि 27 नवंबर को एक्टिव हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको आपका फॉर्म भरना है, ठीक है, और फॉर्म भरने के साथ ही आपको आपके रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट भी अटैच कर देने हैं, अपलोड कर देने हैं। दोस्तों फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो 26 दिसंबर रखी गई है, तो 26 दिसंबर से पहले आप इस वैकेंसी के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इस वैकेंसी के लिए ऑनलाइन अप्लाई करने पर आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ का ऑनलाइन पेमेंट करना होगा, जो कि ऑनलाइन एसबीआई की जो वेबसाइट दी हुई है एसबीआई कलेक्ट के माध्यम से आपको करना होगा, ठीक है। इसके अलावा S C, S T, P W D, women और C S I R employee ex serviceman को किसी भी प्रकार की कोई फीस का पेमेंट नहीं करना होगा। अदर जो कैंडिडेट उनको फाइव हंड्रेड रुपीज़ का पेमेंट ऑनलाइन करना होगा। दोस्तों इस वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए जो डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करने हैं, अपलोड करने हैं, उसकी जानकारी आप इस ऑफिशियल लिंक पर सॉरी नोटिफिकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। किसी भी तरीके का कोई अपडेट है, कोई भी जानकारी, उसको भी उसकी भी जानकारी आप ऑफिशियल वेबसाइट से ले सकते हैं, वो भी उसका भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम आपके लिए डाल देंगे। दोस्तों जो डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको बताए थे अपलोड करने के लिए, उसकी जानकारी यहाँ से पेज नंबर सत्रह पर आप पॉइंट नंबर छः से देख सकते हैं। तो दोस्तों ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको कंप्लीट करवा लेने हैं, जिससे कि आप इस वैकेंसी का ऑनलाइन फॉर्म भर सकें और अपलोड कर सकें। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अगर आपको फॉर्मेट्स चाहिए जैसे कास्ट कैटेगरी सर्टिफिकेट का, तो वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट निकाल सकते हैं और यहीं से इन्हीं फॉर्मेट्स के आधार पर अपना जो कैटेगरी सर्टिफिकेट है वो बनवा सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप इस वैकेंसी का ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। किसी भी प्रकार का आपको कोई कंफ्यूजन लगता है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, साथ ही ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो अगर आपको ये अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें। साथ ही अदर जो जॉब अपडेट्स है उनकी जानकारी के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। साथ ही हमें INSTAGRAM पर फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आपको ऐसे वैकेंसीज के जो शॉर्ट नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care.